दोस्तों 15 अगस्त उन्नीस के मध्य रात्रि को भारत को स्वतंत्रता मिली और भारत के लोग इससे बहुत खुश थे। लेकिन यह स्वतंत्रता भारत की असल स्वतंत्रता नहीं थी। भारत उस समय तक भी पूर्ण स्वाधीन नहीं हुआ था। माना कि 15 अगस्त उन्नीस को भारत स्वतंत्र राष्ट्र घोषित हो गया, लेकिन उस समय तक भारत हेनरी अष्टम के कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की के अंतर्गत ही आता था। भारत का अपना कानून नहीं था, भारत का अपना राज्य व्यवस्था नहीं था, यहाँ तक कि भारत का गवर्नर जनरल भी लॉर्ड माउंटबेटन था, जो कि एक अंग्रेज़ था। उन्नीस में जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत का कोई कानून नहीं था, इसलिए भारतीय नेताओं ने सोचा कि क्यों ना भारत का अपना कानून जल्द से जल्द बना लिया जाए। और इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखकर दिसंबर 1946 में संविधान सभा की गठन हुई और यह संविधान सभा सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस से भारत का कानून बनाने के लिए प्रतिबद्ध हुआ। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस के विभाजन के बाद संविधान सभा के मेंबर्स भी विभाजित हो गए, जिनमें से 99 मेंबर्स पाकिस्तान चले गए और इनके जाने के बाद भारत के संविधान बनाने की प्रक्रिया फिर से शुरू हुई थी। हमारे संविधान को बनने में दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा और 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हुआ और 26 नवंबर को संविधान सभा ने इसे पास कर दिया और इसके बाद इसके प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा इस पर हस्ताक्षर किया गया और यह भारत का संविधान बन गया। यह बात बहुत कम लोगों को ही पता होगी कि हमारे संविधान का बहुत बड़ा भाग 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू हो गया, जैसे नागरिकता, विदेश नीति, मुद्रा, डिफेंस आदि को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू कर दिया गया, क्योंकि यह उस समय बहुत ही जरूरी था। तो चलिए हम बात करते हैं कि जब हमारा संविधान बनकर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही तैयार हो गया तो फिर 26 जनवरी 1950 के दिन ही इसे लागू करने के लिए क्यों चुना गया? 26 जनवरी 1950 की इस कहानी की शुरुआत होती है सन उन्नीस सौ उनतीस से। उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस के लाहौर सेशन में यह तय किया गया था कि भारत को ब्रिटिश डोमिनियन देश बनकर नहीं रहना है और भारत को संपूर्ण स्वतंत्रता चाहिए। इसके लिए ही उन्नीस सौ उनतीस में रावी नदी के किनारे हुए कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में संपूर्ण स्वतंत्रता का बिल पास किया गया और कांग्रेस ने भारत को स्वतंत्र राष्ट्र घोषित कर दिया और इसको सच बनाने के लिए जी जान से प्रयत्न शुरू हो गया था। लेकिन इस रेजोल्यूशन को महात्मा गांधी समेत कांग्रेस के तमाम वरिष्ठ नेताओं ने विरोध किया। उन्होंने कहा कि भारत को डोमिनियन राष्ट्र ही रहना चाहिए और यह भारत के स्वतंत्र होने का सही समय नहीं है। परंतु युवा नेताओं जैसे सुभाष चंद्र बोस और भगत सिंह ने इसका विरोध किया और कहा कि भारत को स्वतंत्र राष्ट्र बनाना ही पड़ेगा, इसमें ही हम सबकी भलाई है। यह कदम भारतीय इतिहास में एक बहुत बड़ा कदम था। इसके बाद हमारे नौजवानों ने इस स्वतंत्रता को असली मायनों में बदलने के लिए अभियान शुरू कर दिया, जिसके बाद भारत में बहुत सारे बदलाव आए और इसके फलस्वरूप ही भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ। 26 जनवरी 1930 के हुए इस घटना के बाद भारत के बड़े नेताओं ने सोचना शुरू कर दिया कि भारत की असली आजादी भी 26 जनवरी को ही मिलनी चाहिए। लेकिन भारत को आजादी तो 15 अगस्त को मिली, लेकिन 26 जनवरी की ऐतिहासिकता को बनाए रखने के लिए ही 26 जनवरी 1950 को संविधान को लागू किया गया और भारत एक प्रजातंत्र राष्ट्र बना। हम आपको एक बात बताते चलें कि भारत दुनिया के बहुत ही चुनिंदा देशों में है जहां पर गणतंत्र यानी रिपब्लिक है। बहुत ही कम देशों में गणतंत्र है, प्रजातंत्र तो बहुत सारे देशों में है, लेकिन रिपब्लिक भारत, अमेरिका समेत बहुत ही कम देशों में है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही रोचक ज्ञान जानने के लिए धन्यवाद।